हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एवन इंफोर्मेशन में महुँ आपका दोस्ते इसके तो दोस्तों आज लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए एक बैतरीन बिजनेस आइडिया और यह जो मशीन आप लोगों के सामने मैं प्रिजेंट करने वाला हूं इसमें जो आप मशीन लेने वाले हो जिसका वीडियो में आपको बताने वाला हूं यह मशीन बहुत प्रोडक्शन करके देती हैं और इससे आप बहुत ही कम वक्त में अच्छा पैसा अरण कर सकते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मशीन आपको कहा से लेनी हैं कितने रुपिय का आपको इसमें खर्च है और रो मेटिरियल किस तरह आप रेडी कर सकते ह हैं सेंगल फेज या थ्री फेज के या पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में देने वाले हैं और मशीन का आपको कॉस्ट पर्चेस आप कितनी रुपिय में इसे कर सकते हैं और प्रोडक्शन किस तरह का कर गया मार्केट में से सेल करना है तो इस वीडियो में आपको पू यह नोटिफिकिकिशन आप तक पहुचे तो चलिए रेड कलर का बटन है उसे दबा के सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाए यह नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए फैनली दोस्तों जिस बिजनेस के बारे में बात कर रहे थे हूँ हैं दोस्तों नूडल्स मेकिंग बिजनेस जी हाँ दोस्तों नूडल्स की इस तरह से आपको बनानी है हम यह आपको बता रहे हैं जिस तरह से आप देख सकते हैं मुबाइल के स्क्रीन पर इस तरह से आपको गोल कर लेना है और इसे के अंदर आपको डाई फिट कर देनी है जिसे आपके नूडल्स कट कर आपको मिल जाते हैं हम आपको प्रविस्तार में बता रहे हैं कि इस तरह से आपको रोल उपर के तरफ फिट कर देना है और फिर डाई लगा कर आप इसी मशीन से आप नूडल्स बना सकते हैं यह देखिए नीचे की तरफ डाइफिट है और इसी के अंदर इस रोल को फिट कर देना है और आप इस मचीन से नूडल्स बहुत फास्ट बना सकते हैं यह देखिए हम आपको लाइब डेमो दे रहे हैं आप देख सकते हैं नीचे की तरफ नूडल्स आपको बन मिल जाती हैं और आप इसी मचीन से बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं और यह सिंगल फेस मचीन है दोस्तो आप इसे घर से ही इसे यूज कर सकते हैं और बहुत अच्छा यह आपको रॉम मेटृरियल ये करके दी इती हैई K입 हमारे आपको बताया जा रहा है कैमेरे के सामने आप देख सकते हैं इस तरह का नूडलस आपको बन कर मिल जाता है और इस तरह के नूडलस को इन यहाँ पर आपको इन्हें रख देना होता है थोड़ा सुखने के लिए और इसी को आपको थोड़ा सुखा कर इसका पानी आपक अगर नूडल्स बनाते हो तो उसके अंदर थोड़ी नमी रहे जाती है उसके अंदर जो मौझूद पानी है उसको आपको थोड़ा सुखा लेना है और सुखाने के बाद इस तरह की पैकिंग आपको कर देनी है और इस तरह की पैकिंग कर देने के बाद आपको इसे मार्केट में सेल करना है और अगर आप मार्केट में सेल करते हो तो आप अगर साधी केरी बैग में अगर सेल करते हो तो इसके लिए आपको कोई लाइसन की जरुरत नहीं पड़ती है इस तरह की साधी पैकिंग में इसको आपको कोई लाइसन की के तोर पर भी sell कर सकते हैं यह बहूत profitable business है है आपने देखा हूँ जिस तरह से मैगियो अगे यह जो sell होता है उससी तरह से आप अपने product को भी brand के तौर पर sale कर सकते हैं तो यह बहूत profitable business है 1 मॉर्किट में इसक बहुत ज्यादा माँग है और बहुत earning वाला business है अब बात करते हैं इसमें जो raw material use होता है दोस्तों इसमें जो raw material use होता है बहुत कम पेसों में और हर जगाई आपको available हो जाता है और आप इसे खरीद कर इसे आप अपना business शुरू कर सकते हैं तो इसमें जो raw material use होता है बात करते हैं उस raw material की दोस्तों तो वो गेहो के आटे का आपको इसमें इस्तेमाल करना है और गेहो के आटे से आप नूडर्स को बना सकते हैं और बहुत ज़्यादा आप इससे प्रॉफिट कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक यू व